हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Cybotech education group में। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप जावा में फंक्शन के थ्रू कोडिंग कर सकते हैं, यूज़र से एक इंटीजर का इनपुट लेकर के इस बात को चेक करने का कि वो इंटीजर जो है वो प्राइम है या नहीं है। ध्यान रखिएगा फंक्शन का इस्तेमाल करके, using function. तो बिल्कुल वीडियो के लास्ट तक बने रहें ताकि कोई भी कॉन्सेप्ट आप लोगों का छूटे नहीं, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। देखिए, कोई भी number, any number num is prime if it has exactly two factors. अगर किसी नम के वैल्यू को हम लोगों को चेक करना है कि वो प्राइम है कि नहीं है, तो कोई भी नम प्राइम तभी होता है, सिर्फ तभी हो पाता है जब आ, उसका जो काउंट ऑफ फैक्टर्स है ना वो एग्जैक्टली टू हो। एक चीज। दूसरा चीज क्या है कि किसी भी नम के लिए फॉर एनी नम जो फैक्टर होता है ना, the factor starts from one and ends to num. ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। तो देखिए कैसे इसको हम लोग कोड में लिखते हैं। सबसे पहले मैं इंपोर्ट कर लेता हूं, import java dot util dot scanner. Okay, अब मैं एक क्लास लेता हूं। सपोज मैंने क्लास लिया टेस्ट नाम का, और उसके बाद ये क्लास देखिए बंद हो गया, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन। यहाँ पे मैं स्ट्रिंग आर्क्स ले लेता हूँ। ओके, अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल लेता हूँ नम, जिसमें एक्चुअली मुझे यूजर से इनपुट लेना है। अब स्कैनर क्लास का यूज करके मैं scanner S C equal new scanner ये ले लेता हूँ, सिस्टम डॉट इन ये पैरामीटर पास कर दिया मैंने। अब यूजर को मैं एक मैसेज देता हूँ, system dot out dot println please enter any integer, और इस मैसेज को पढ़ के यूजर जो भी एंट्री करेगा उसको मैं नम में रख लेता हूं, num equals S C dot next I N T. ठीक है, अब ये काम हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, मैं एक्चुअली यहाँ पे आ, नम के वैल्यू को देखता हूँ चेक करके एक बार कि जो मैं इनपुट डालूंगा वो आ रहा है कि नहीं। ठीक है, इसको मैंने सेव कर लिया। सपोज यहाँ पे चूंकि क्लास का नाम टेस्ट है तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ टेस्ट डॉट जावा के नाम से। चलिए ये मैंने सेव कर लिया। अब कमांड प्रॉम्प्ट पे आने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ Java C test dot Java. अब देखिए इंपोर्ट का यहाँ पे आई कैपिटल है, इसको ये बाई मिस्टेक हो गया, इसको मैं स्मॉल करके सेव कर लेता हूँ, ये एरर आइडेंटिफाई हो गया। अभी अल्ट एफ, ये एक्चुअली सेव, देखिए तो हाँ, अभी मैं इसको एग्जीक्यूट कराता हूँ using Java, Java space test. अब जैसे देखिए मैंने डाला ट्वेल्व, तो ट्वेल्व आ रहा है, बिल्कुल यहाँ तक तो आपका पार्ट आपका सही है। लेकिन अब आइए, अभी क्या हो रहा है ना कि चूंकि मुझे फंक्शन से चेक करना है, तो सपोज मैंने चेक नाम का एक फंक्शन बनाया जिसमें नम को पास कर दिया मैंने, नम का वैल्यू मैंने पास किया है। तो अब आपको मेन के ऊपर या मेन के नीचे आप कहीं भी मेथड फंक्शन को बना सकते हैं। आप यहाँ पर फंक्शन डिफाइन करने चाह रहे हैं, चाह रहे हैं function to check prime, okay. तो आप यहाँ लिखते हैं वॉइड प्राइम, चूंकि वॉइड चेक, चूंकि चेक नाम का फंक्शन है तो आपको तो चेक ही डालना है, और रिटर्न टाइप जैसा कि आप कॉलिंग स्टाइल को देख रहे हैं, इसका रिटर्न टाइप क्या है, वॉइड है। कैसे पता कर चलेगा, क्योंकि चेक के लेफ्ट में ना तो असाइनमेंट ऑपरेटर है ना तो कोई वेरिएबल का यूज हुआ है। ऐसे अगर रिटर्न टाइप होता है तो किसी भी फंक्शन का अगर रिटर्न टाइप होगा तो उसके लेफ्ट में डेफिनेटली असाइनमेंट ऑपरेटर होगा और उस असाइनमेंट ऑपरेटर के लेफ्ट में कोई ना कोई वेरिएबल होगा। तो चलिए यहाँ पे वॉइड चेक मैं ले लेता हूँ और यहाँ पे एन यूज कर लेता हूँ। देखिए यहाँ ये एक चीज़ बड़ा इंपॉर्टेंट है, हेयर एन जो है ना, एन इज द डमी या फॉर्मल आर्गुमेंट। एन क्या है, डमी या फॉर्मल आर्गुमेंट है। अब मुझे आइडेंटिफाई करना होगा। अब चूंकि आप जावा में कोड लिख रहे हैं तो आपको यहां पे लिखना होगा पब्लिक स्टैटिक वॉइड चेक, ठीक है। अब जो है एन का जो वैल्यू है वो प्राइम है कि नहीं ऐसा आप देखना चाह रहे हैं। तो ऐसा करने के लिए मैं एक वेरिएबल आई ले रहा हूं जिससे मैं लूप चला सकूं from one to the value of n, और एक सी एफ नाम का वेरिएबल ले रहा हूं जिसमें जीरो असाइन कर रहा हूं, ये काउंटिंग पर्पस के लिए ले रहा हूं कि कितना फैक्टर है वो मैं काउंट कर सकूं। अब मैं यहाँ पे फॉर लूप यूज कर रहा हूं, आप वाइल या डू वाइल भी यूज कर सकते हैं, जिसको मैंने इसके ठीक पहले वाले वीडियो में एक्सप्लेन किया है। आप लोग चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं, वहां से आप लोग समझ सकते हैं। तो आई को मैंने एक से स्टार्ट किया, less than equal to n, और ये आई प्लस प्लस हो रहा है, ओके। तो ये तो आपका लूप वन टू एन चलेगा, लेकिन वन टू एन चलने में क्या हर आई एन को डिवाइड कर रहा है एग्जैक्टली? तो ये चेक करने के लिए आप लिखते हैं कि अगर एन का वैल्यू जो है उसमें आई के वैल्यू से डिवीजन ऑपरेशन करने पर जीरो आए, इसका मतलब साफ सा है कि आई का जो वैल्यू है ना is the factor of the value of n, okay. तो ऐसा होने पे आप सी एफ को प्लस प्लस कर देते हैं। लेकिन कुछ लार्ज नंबर के केसेस में, जैसे अगर आप सौ, वन थाउजेंड, फाइव थाउजेंड को देखें तो अगर वन थाउजेंड के केस में आई जो है वन से वन थाउजेंड तक चलेगा तो सी एफ का वैल्यू तो दो से ज़्यादा, तीन जो है वो, जैसे वन थाउजेंड अगर मैंने लिया तो वन से वो कट रहा है तो सी एफ का वैल्यू उस केस में वन हो गया, टू से भी कट रहा है तो सी एफ का वैल्यू फिर बढ़ के टू हो गया, तीन से नहीं कट रहा है कोई बात नहीं, चार से कट रहा है तो तीन हो गया। तो आई के चार के लिए ही in the case of one hundred और वन थाउजेंड सी एफ का वैल्यू तीन हो जा रहा है, दो से ज़्यादा, तो वहीं पता चल जा रहा है तीन होने के वजह से कि आपका जो एन में वैल्यू है ना वो प्राइम नहीं है। लेकिन फिर भी चूंकि आपने लूपिंग में कंडीशन लिखा है कि वन से एन तक चलना है, तो वो तो वन थाउजेंड या वन हंड्रेड चलेगा, तो वैसा ना हो इसके लिए आप लिख देते हैं कि अगर सी एफ का वैल्यू दो से ज़्यादा हो तो क्यों फालतू का लूप चलेगा, एग्जीक्यूशन टाइम बढ़ाएगा, भाई ब्रेक कर जाओ, ओके। और बाहर आके आप लूप से चेक करते हैं कि अगर सी एफ का वैल्यू एग्जैक्टली टू है तो भाई आप प्रिंट कर दो कि एन का जो वैल्यू है is a prime integer, okay. और अगर ऐसा नहीं होता है, मतलब टू नहीं है, मतलब कि या तो दो से कम है या फिर दो से अधिक है, तो उस केस में आप प्रिंट कर दो कि एन का जो वैल्यू है is not a prime integer. हो गया, सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट था। अब देखिए इसको हम लोग कंपाइल करवाते हैं पहले और उसके बाद देखिए रन करवाते हैं। अब मैं डालता हूं सेवनटीन जो कि एक प्राइम इंटीजर है, तो देखिए अभी ये सेवनटीन क्यों आ रहा है, क्योंकि चेक नम, चेक नम में तो मैंने दे दिया है। इसको मैं यहाँ से एक बार सेव से सेव कर लेता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ से फिर से एक बार इसको कंपाइल करवाता हूँ, एक्चुअली सेव नहीं हुआ होगा, ये प्रॉब्लम रहता है जावा में। अभी देखिए मैं डालता हूँ ट्वेल्व या सेवनटीन, देखिए सेवनटीन के बारे में क्या कह रहा है कि seventeen is a prime integer. ये हमेशा याद रखेंगे, जावा के सोर्स कोड में अगर आप एक कैरेक्टर भी चेंज करते हैं तो आपको उसको सेव करना होगा और उसको दोबारा से कंपाइल करना होगा ताकि उसका जो बाइट कोड है ना वो दोबारा से बन सके, डॉट क्लास फाइल वो दोबारा से बन सके, नहीं तो वो प्रीवियस क्लास फाइल को ही रन करवाता रहेगा। चलिए दोबारा से मैं इसको एग्जीक्यूट करवाता हूँ। इस बार मैं डालता हूँ one hundred twenty is not a prime integer. फिर मैं डालता हूँ सपोज फिर से एग्जीक्यूट करा के वन, तो one is not a prime integer. ये बहुत सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट था। यहाँ पे अब मैं ऐसा करता हूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा इस वीडियो, थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा लेकिन आप लोगों को कंप्लीट कॉन्सेप्ट मिल जाएगा। अगर मैं यहाँ पे ये, ये जो पोर्शन है अगर मैं इसको यहाँ से हटा दूं, मैं चाहता क्या हूं कि नम में टेक का रिटर्न वैल्यू मैं रख लूं और उसके बाद भैया तुम चेक करो, तो मुझे टेक भी बनाना होगा। लेकिन ध्यान दें ये जो फंक्शन बन रहा है function to take the input, ये फंक्शन, इस फंक्शन का रिटर्न टाइप आईएनटी है और पैरामीटरलेस है। कैसे आईएनटी है, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, तो देखिए टेक फंक्शन के, ये टेक फंक्शन का कॉलिंग सेक्शन है, इसके लेफ्ट में यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर है जिसके लेफ्ट में एक वेरिएबल है नम, जिसका टाइप क्या है भाई, तो आईएनटी है, तो टेक का रिटर्न टाइप भी आईएनटी ही होगा। अब यहाँ पे आप सपोज एक लोकल वेरिएबल ले लेते हैं आईएनटी लोकल टेम्प, ओके, जिसमें यूजर से इनपुट लूंगा मैं। अब स्कैनर क्लास से आप एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, मैसेज भी देते हैं system dot out dot print L N से कि प्लीज इंटर एनी इंटीजर, और यहां से आप यूजर जो, जो भी इनपुट करता है उसको आप लोकल टेम्प में रख लेते हैं और यहां से आप रिटर्न कर देते हैं लोकल टेम्प को।
अब देखिए ये जब रिटर्न होगा तो रिटर्न होके ये फाइनली जाएगा तो नम में ही, और नम का वैल्यू जो कि लोकल टेम्प में था वो नम का वैल्यू चला जाएगा चेक में और वो आइडेंटिफाई होगा। देखिए रन करता है कि नहीं। फिर से मैं कंपाइल करता हूं और कंपाइलेशन के बाद देखिए I N T num non static method, यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम कहाँ आ रहा है, यहाँ पे मैंने पब्लिक स्टैटिक लगाया है कि नहीं, I N T take मैंने लिया है। ये जावा में जो है आपको स्टैटिक फंक्शन बनाना ही होगा, जैसे कि अभी आपने चेक को बनाया था, तो पब्लिक स्टैटिक I N T take आप ले लेते हैं और उसके बाद आप देखिए जावा सी, ये आप कंपाइल करवाते हैं, ये सेव नहीं हुआ होगा इसीलिए एरर दे रहा है। चलिए सेव करता हूँ और उसके बाद से ये देखिए अभी सही हो जाएगा। अब आप यहाँ पे जावा और टेस्ट लिखते हैं, देखिए मैं डालता हूँ 199 जो कि एक प्राइम नंबर है, तो मैसेज दे रहा है इज अ प्राइम इंटीजर। मैं डालता हूँ 1, 1 प्राइम नहीं है तो मैसेज दे रहा है नॉट अ प्राइम इंटीजर। मैं डालता हूँ 140, 140 भी प्राइम नहीं है तो मैसेज दे रहा है 140 is not a prime integer. अब थोड़ा सा और चीज़ देखिए, यहाँ पे ये फंक्शन जो है जो मैंने बनाया, ये प्राइम फंक्शन, चेक फंक्शन हो या टेक फंक्शन हो, ये मैंने मेन के ऊपर बनाया है। क्या मेन के ऊपर ही बनाना है? ऐसे कोई ज़रूरी नहीं है। जावा में ये आपको सहूलियत दिया गया, ये इंडिपेंडेंस है कि आप मेन के बाद भी फंक्शन को डिफाइन कर सकते हैं, चूंकि सारा का सारा चीज़ एक ही क्लास में है। चलिए मैंने बाद में भी डिफाइन कर दिया और इस फाइल को मैंने सेव कर लिया। अब आप देखेंगे, मैं इसको कंपाइल करवाता हूं, ये देखिए कंपाइल हो गया सक्सेसफुली, और मैं रन करवाता हूं 199। देखिए 199 इज अ प्राइम इंटीजर। कोई दूसरा प्राइम इंटीजर डालता हूं लाइक 19, ये भी प्राइम है। 1 के लिए भी चेक कर लेता हूं, चलिए 420 के लिए भी चेक कर लेता हूं। तो इस तरह से आज के इस वीडियो सेशन में आप लोगों ने जाना कि कैसे जावा में आप फंक्शन का कॉन्सेप्ट यूज करके ये बात पता कर सकते हैं कि कोई नंबर जो जावा में आप एज एन इनपुट आपने लिया है वो प्राइम है या नहीं है। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आप लोगों का प्राइम वाला कॉन्सेप्ट जो है ना वो फंक्शन के through in Java completely clear हो गया होगा। वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें दोस्तों के बीच। जो लोग बिल्कुल चैनल पर नए आए हैं वो वीडियो को वो वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन दबा दें ताकि जो भी चैनल में अपडेशन हो रहा है उसका इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो के आखिर तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक्स, थैंक्स अ लॉट।